तो आज मैं शेयर करूंगी आपके साथ वाइट रसगुल्ले की रेसिपी। हलवाई लोग कैसे बनाते हैं, क्या-क्या चीज़ें ऐड करते हैं, सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, क्योंकि ये हलवाई भैया ही बना रहे हैं। मैं एक्सप्लेन करूंगी और इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाली हूं। तो आपको अगर वाइट रसगुल्ला बनाना है तो इस रेसिपी को फॉलो करते हुए आप बनाइए। साथ ही वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए शुरू करते हैं। तो जी यहाँ पर देख लें आप, सबसे पहले एक भगोने में ये दूध जा रहा है, पंद्रह लीटर ये दूध है। दूध को यहाँ पर एक उबाल देना है। पहले से भी वैसे दूध को उबाल लगा हुआ था, लेकिन यहाँ पर फिर से ये भैया दूध को उबाल लगा रहे हैं। जैसे ही दूध को उबाल आएगा तो इसको उठाकर एक साइड कर देंगे। और अब ये इन्होंने दूसरा भगोना रख दिया है, इसमें तकरीबन दो लीटर पानी है। पानी में ऐड करेंगे पचास ग्राम सिट्रिक एसिड और पचास ग्राम टार्टरिक एसिड। तो बस ये दोनों ही चीज़ें पानी में ऐड करके पानी को गर्म कर लेना है, लेकिन पानी को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, यानी खोलाना नहीं है। और बस ये पानी ऐड करना है दूध में, सारा ही नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके देख लेना है। दूध जब फटने लगे तो ये पानी डालना बंद कर देना। इस तरह से आप चलाकर देखेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा दूध फट गया है। और बस फिर आप ले लेना एक कपड़ा और इसको छान लेना। ये बिल्कुल बारीक सा कपड़ा है जिसमें ये छन रहा है, तो इसको छान लेते हैं। चलिए जी, अभी ये सारा का सारा ही डाल दिया है इसमें। अब इसके ऊपर ये बिल्कुल फ्रेश पानी डाल रहे हैं, क्योंकि हमने इसमें सिट्रिक एसिड और टार्टरिक एसिड डाला था तो ये बहुत ज़्यादा खट्टा हो जाता है, उसका टेस्ट इसमें ना आए, तो इसलिए बिल्कुल फ्रेश पानी से डालकर इसको धो लेना है। और देखें ये किस तरह से बांध कर इसको प्रेस थोड़ा थोड़ा कर रहे हैं, जिससे इसमें जो भी पानी है वो निकल जाए। ये देखें इस तरह से आपको ये प्रेस कर लेना है। तो जी पानी निकाल कर इसको एक बर्तन में कर लिया है। अब देखते हैं क्या कर रहे हैं ये। तो बहुत अच्छे से ये मल रहे हैं, बहुत अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। तो ये प्रोसेस इन्होंने किया था दस से पंद्रह मिनट के लिए। देखें किस तरह से कर रहे हैं, थोड़ी मेहनत तो लगती है लेकिन रसगुल्ले बहुत टेस्टी बनते हैं। तो छेना ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। ये देखें किस तरह का लग रहा है ना, अभी पहले से तो बहुत ही डिफरेंट है। तो अभी ये छेना बिल्कुल तैयार हो गया है। इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे और चाशनी तैयार कर लेंगे। तो चाशनी बनने में तो टाइम लगेगा, इतने इस छेने को बिल्कुल ठंडी जगह पर रखना है, यानी जहाँ पर गर्मी ज़्यादा ना हो। तो आप इसको उठाकर फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो मैंने ये चीज़ पूछी थी हलवाई भैया से कि इसको फ्रिज में रखना ज़रूरी है, तो कह रहे थे कि अगर चाशनी आपकी रेडी है तो आप इसके फटाफट से रसगुल्ले बना रहे, लेकिन अगर आपको चाशनी बनाने में टाइम लगेगा तो फिर आप इसको इतने फ्रिज में रख देना। तो ये एक छोटी सी टिप थी बीच में जो मुझे लगा कि आपको देना ज़रूरी है, तो ये मैंने आपको दे दी है। चलिए आगे देखते हैं। तो कढ़ाई में चीनी जा चुकी है, तकरीबन पंद्रह किलो ये चीनी थी और इसमें ये पानी जा रहा है पाँच लीटर। तो चीनी को पहले डिज़ोल्व कर लेना है और अच्छी गाढ़ी सी हमें चाशनी बनानी है।
चीनी में कभी-कभी काफ़ी इम्प्योरिटीज़ होती हैं और चाशनी ट्रांसपेरेंट नहीं बनती है, तो इसके लिए आप इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर दें, चाशनी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट सी बन जाएगी। तो दूध इसमें ऐड कर दिया है। अब ये चाशनी हमारी बन रही है, कुछ देर में इस तरह की इस पर एक लेयर आ जाएगी, ये आपको निकाल देनी है। इसको जब आप निकाल देंगे तो आपके पास बिल्कुल क्लियर ट्रांसपेरेंट चाशनी आ जाएगी। हलवाई लोग बिल्कुल इसी तरह से थोड़ा सा दूध ऐड करते हैं और बिल्कुल क्लियर ट्रांसपेरेंट चाशनी बनाते हैं। और इसी तरह की चाशनी में जब रसगुल्ले जाते हैं तो वो दिखने में और ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो इस टाइम पर चाशनी काफ़ी अच्छी दिख रही है और ये भैया इसमें मिला रहे हैं थोड़ा सा हाइड्रो। और जी ये होता है चाशनी को थोड़ा सा वाइट करने के लिए, तो बहुत थोड़ा डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। हाफ टेबल स्पून इन्होंने डाला था ये हाइड्रो और ये डाला है इसमें थोड़ा सा पानी चाशनी को थोड़ा सा बैलेंस करने के लिए, यानी चाशनी इतनी गाढ़ी नहीं बना देनी है कि वो क्रिस्टलाइज्ड हो जाए। तो देखिए हाइड्रो डालने के बाद में किस तरह के इस पर झाग आ गए हैं, ये आपको निकाल देने हैं। और अभी हमारी चाशनी बिल्कुल क्लियर हो गई है। तो इस तरह की जब चाशनी हो जाए तो ये बिल्कुल तैयार है। ये भैया इसमें से अभी बाहर निकाल रहे हैं। तो ये वाली चाशनी भैया थोड़ी सी सेपरेट कर रहे हैं इसलिए क्योंकि इनको ब्लैक रसगुल्ले भी बनाने हैं, इसीलिए इन्होंने ये ज़्यादा बनाई थी। लेकिन वाइट रसगुल्ले भी चाशनी में ही पकते हैं, तो सारी नहीं निकालेंगे, तकरीबन पाँच लीटर छोड़ देंगे कढ़ाई में रसगुल्लों को पकाने के लिए। तो यहाँ पर निकाल ली है। अब देखें ये दूसरे भगोने में एक और कर रहे हैं। तो यहाँ पर दूसरे भगोने में जो ये चाशनी भैया कर रहे हैं, ये डालेंगे इसमें तीन डोरी, तीन डोरी यानी तकरीबन तीन लीटर। अब इसमें ये बिल्कुल सिंपल पानी डाल रहे हैं और ये पानी भी तीन लीटर ही डालना है। तो ये भैया तीन डोरी पानी इसमें डाल रहे हैं, बिल्कुल आपको बराबर का पानी डालना है। ये देखें जी, ये चाशनी हमारी तैयार हो गई है। कढ़ाई से पकने के बाद जो रसगुल्ले पड़ेंगे वो इस चाशनी में पड़ेंगे, क्योंकि वाइट रसगुल्ले की चाशनी थोड़ी सी पतली होती है और गुलाब जामुन की चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी होती है। यही भैया मुझे यहाँ पर समझा रहे हैं इसमें। चलिए जी, चाशनी हमारी तैयार हो गई है और अभी छेना हमने निकाल लिया है फ्रिज में से। नीचे रख रखे हैं थोड़े से बर्फ़ के टुकड़े, जिससे ये छेना थोड़ा सा ठंडा रहे। और इसमें ये ऐड कर रहे हैं भैया बेकिंग पाउडर, और जी ये इसमें टोटल ऐड कर रहे हैं बीस ग्राम। चलें जी, ये ऐड कर दिया है। अब इसमें ये मैदा ऐड हो रहा है और ये हमें ऐड करना है टोटल चार सौ ग्राम। तो बस मैदा ऐड करके इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हमने यहाँ पर ये मैदा भी ऐड कर लिया है, बेकिंग पाउडर भी इसमें चला गया है। अब इसको हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है। जितना अच्छा आप इसको मिक्स करेंगे उतने अच्छे आपके रसगुल्ले बनेंगे। तो यहाँ पर भैया ने इसमें थोड़ा सा घी भी ऐड किया था, देसी घी है ये, और ये इसमें ऐड किया था इन्होंने टोटल पचास ग्राम। तो यहाँ पर घी ऐड करके इसको फिर से अच्छे से मिला लेना है आपको, और ये मिलाना बहुत अच्छे से है। जितना अच्छा आप इसको मिलाएंगे इतना अच्छा आपके रसगुल्ले बनेंगे, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। तो अच्छा रसगुल्ला खाना है, थोड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, बहुत अच्छे से आपको मिक्स करना पड़ेगा। और इसको मिलाने का एक और भी फ़ायदा है, रसगुल्ले में कभी भी आपको क्रैक्स नहीं मिलेंगे। तो इसको आप पंद्रह से बीस मिनट दें मिलाने के लिए और फिर इसको शेप दे दें रसगुल्ले की, यानी छोटी छोटी सी बॉल्स बना लें और इसको फटाफट से ऐड कर दें चाशनी में।
तो यहाँ पर चाशनी में रसगुल्ले चले गए हैं और ये भैया इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा रिट्ठों का पानी। इसे डालने से रसगुल्ले एक तो थोड़ा सा फ्लफ़ी हो जाते हैं, सॉफ्ट से हो जाते हैं और चाशनी भी अंदर तक चली जाती है। और बस फिर चाशनी में आपको इनको पका लेना है। अच्छा जी, ये देखें बिल्कुल ख़ास टिप है ये। ये भैया इसमें बिल्कुल सादा पानी ले रहे हैं। ये डाली इसमें इन्होंने थोड़ी सी चाशनी, इसको थोड़ा सा ऐसे घुमा कर डाल देना है। चाशनी थोड़ी सी पतली हो जाएगी, रसगुल्ले बहुत अच्छे से इसमें पकते हैं फिर। तो बस इसी तरह से रसगुल्लों को आपको घुमाते रहना है। ये भैया तो डोरी का इस्तेमाल कर रहे हैं, स्पून से भी आप इसको कर सकते हैं। इसी तरह से ऊपर से आप घुमाएंगे तो वो फिर रसगुल्ले टूटते नहीं हैं और बिल्कुल बराबर पकते हैं। ये देखें फिर से इन्होंने बिल्कुल सिंपल पानी लिया है, इसमें चाशनी ऐड की है और ये इस तरह से डाल दिया है। ऐसे ही आपको ऊपर से घुमा लेना है, बिल्कुल बराबर से इनको पका लेना है, रसगुल्ले आपके बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। तो भैया ने रसगुल्ले पकाने में सादा पानी तकरीबन ऐड कर लिया था डेढ़ से दो लीटर। तो बिल्कुल इसी तरह से आप बनाइए, स्पून कंटिन्यू चलाना है लेकिन थोड़ा सा हल्के हाथों से चलाना है। हलवाई भैया ने तो एक सेकंड के लिए भी डोरी नहीं छोड़ी थी। बस इस तरह से आप रसगुल्ले बना लीजिए, फिर इनको निकाल कर यहाँ से पहुँचा दीजिए चाशनी में। तो ये वही चाशनी है जिसमें हमने पानी डालकर थोड़ा सा पतला कर लिया था, तो इसमें आप इनको ऐड कर दीजिए। और बस चाशनी में ऐड करने के बाद हम इनको रख देंगे। जब अच्छी तरह से ये ठंडे हो जाएंगे तब इनको एंजॉय करेंगे। तो ये वाइट रसगुल्ले हमारे बन गए हैं, बिल्कुल भी कोई क्रैक्स नहीं है। चाशनी देखें आप कितनी परफेक्ट है, एकदम से ट्रांसपेरेंट है। तो हलवाई लोग कैसे बनाते हैं वाइट रसगुल्ले, अब आपको सारी टिप्स का पता चल गया है, सारी ट्रिक्स आप जान गए हैं। फटाफट से आप बनाइए, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ये रेसिपी आपको कैसी लगी है। मैं आपसे जल्द ही मिलूंगी एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। अपना बहुत ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।